तीन अच्छे लोगों के साथ रहने का कोशिश करे। अगर आप में कोई बुरी आदत हैं, जिस कारण आप परेशानी जेर रहे हैं, तो इस परेशानी को याद रखे, जब आप बुरी आदत का अंजाम से डरने लगेंगे, तो तय हैं कि आप उस बुरी आदत को छोड़ देंगे। या उस आदत से होने वाले नुकसानों से ज्यादा एक ऐसी नई अच्छी आदत अपनानी होगी, एक ऐसी अच्छी नई आदत के फायदों के बारे में सोचना होगा जो हमें सफलता की ओर ले जा सके। तो हमारे ये अच्छी आदत उस बुरी आदत से रिफलेस हो जाती है, उसकी जगह ले लेती है। 6. अपनी गलती स्विकार करे। अपने से कुछ बुरी आदतों को दूर करें, यानि टाइम से काम खत्म करना, उदाहरन के लिए मानो आपको वीडियो एडिट करना है, तो अपने आप से वादा करें कि आप अपना वीडियो एडिट शुकरवार रातरी तक खत्म करेंगे, तो आपको अपने रोज के काम या ऐसा कोई भी कार्य जो आपको पसंद नहीं है, उससे छुटकारा पा सकते हैं, आठ, खुद को बिजी रखें, बुरी आदत से दूर रहने के लिए कुद को बिजी रखें, खुद को किसी मनपसंद एक्टिविटी जैसे खेल, बुक्स, मुवीज, हित्यादी में व्यस रखें, कोशिश करें कि आपको अकेले न रहना पड़े, 9. विशलेशन करें, कोई भी आदत आपको कितना प्रभावित करती है, उसका विशलेशन करना भी बहुत जरूरी होता है, जो चीजें हमारे दिमाग में बार-बार चलती रहती हैं, वे आदत का रूप ले लेती है इसलिए किसी ऐसी चीज की और ध्यान लगाएं, जो अच्छा हो. 10. एवर्शन थेरेपी ट्राई करें आला कि एवर्शन थेरेपी हर किसी पर काम नहीं करती, लेकिन एक बार कोशिश करने में क्या प्रॉबलम है, जैसे अगर आपको सिगरेट पीने की आदत है, तो सिगरेट का बुरा पिक्चर इमेजिन करें और उसके सबसे बुरे प्रभाव के बारे में सोचें, धीरे धीर तो कॉमेंट में चैलेंज एक से प्रेट जरूर लिखे, मिलते हैं, अगले वीडियो में धन्यवाद